Hi, I am Sushmita Banerjee. दोस्तों, अभी मेरा एग्ज़ाम चल रहा है, पर फिर भी मैंने आप लोगों के लिए video बनाया। एंड I know अभी आप में भी बहुत लोगों के एग्ज़ाम चल रहे होंगे। सो, आज का टॉपिक एग्ज़ाम रिलेटेड है, which is exam phobia. Video को शुरू करने से पहले मैं पिछले video के बारे में बता देती हूँ। तो पिछली बार मैंने video बनाई थी कि आप अपना पॉजिटिव एनर्जी कैसे बढ़ा सकते हो। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो आप जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। Number one, what is exam phobia? इंसान में बहुत तरीके के डर होते हैं, उनमें से एक है परीक्षा से डरना। इसको बोला जाता है exam phobia. Number two, symptoms of exam phobia. इसके सिम्टम्स तीन प्रकार के होते हैं। फिजिकल सिम्टम्स जैसे सर दर्द, डायरिया, ज़्यादा पसीना, सांस लेने में तकलीफ एक्सेट्रा। इमोशनल सिम्टम्स जैसे गुस्सा, डर, उदास हो जाना एक्सेट्रा। और बिहेवियरल सिम्टम्स जैसे नेगेटिव सोचना, दूसरों से खुद की कंपेयर करना, कंसंट्रेशन में तकलीफ etcetera. Number three, why does it happen? Exam phobia तभी होती है जब हमें फेल होने से डर लगता है, बहुत ज़्यादा एग्ज़ाम का प्रेशर होता है, प्रिपरेशन की कमी होती है या फिर पिछले टेस्ट की हिस्ट्री बहुत ख़राब रहती है। Number four, is it good और बैड? ऑब्वियसली exam phobia एक बुरी चीज़ है और इससे हमें नुकसान ही होता है, क्योंकि इससे हम एग्ज़ाम में कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, प्रिपरेशन अच्छी होने के बावजूद भी सब भूल जाते हैं और यहाँ तक कि कुछ लोगों की तबीयत भी बहुत बिगड़ जाती है। तो इसको प्रिवेंट करना ज़रूरी है। नंबर फाइव, प्रिवेंशन। सबसे पहले तो आपको रिलैक्स करना है। ज़्यादा मत सोचो, ज़्यादा मत घबराओ, एक लंबी सांस लो और रिलैक्स करो। तो इसके प्रिवेंशन हम किसी और दिन और भी विस्तार से डिस्कस करेंगे। आज ऑलरेडी बहुत कुछ डिस्कस कर लिया। तो दोस्तों, इन पांच पॉइंट से आप जान ही गए होंगे कि exam phobia क्या होता है। किताब तो दोस्त है, इसको दोस्त बना लेना, पर एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते करते exam phobia से मत टकरा जाना। तो दोस्तों, अगर आपको आज की video अच्छी लगी तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूसडे को। तब तक के लिए good bye and best of luck for your exams.